हेलो फ्रेंड्स, मैं ShashiKant. अगर आप इस साल बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स में एडमिशन लेने के लिए इंटरेस्टेड है तो Aligarh Muslim University एक अच्छा ऑप्शन है। Aligarh Muslim University ने इस साल 2020 में बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स का एडमिशन नोटिफिकेशन जारी किया है, तो इसी बारे में आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। जैसे कि आपको पता है, course of study bachelor of fine art है, BFA जिसे बोलते हैं। कोर्स कोड है Aligarh Muslim University का FABAA। पिछले साल ये शायद जामिया का था B10, और ये सेमेस्टर पैटर्न में चलता है जिसके 4 ईयर के 8 सेमेस्टर्स होते हैं। इनटेक है 15 लड़के और 15 लड़कियां, कुल मिला के 30 इनटेक्स है। मतलब एक साल में 30 स्टूडेंट्स एडमिशन करते हैं फर्स्ट ईयर के लिए। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि आपने सीनियर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट को महाराष्ट्र में HSC भी बोलते हैं, वो किया होना चाहिए। एटलीस्ट आपके 50% मार्क्स होने चाहिए। पिछले साल BFA के लिए AMU में कोई भी एज लिमिट नहीं थी, पर इस साल उन्होंने एज लिमिट रखी है। तो इस साल की एज लिमिट है 24 ईयर के ऊपर नहीं होना चाहिए कैंडिडेट 1 जुलाई को जब एडमिशन करते हो तब। ऑफ कोर्स सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो डिपार्टमेंटल टेस्ट है। डिपार्टमेंट में ही एक CET जैसे एंट्रेंस टेस्ट होती है। इसमें 2 पेपर लिए जाते हैं। एक पेपर होता है थियोरी का, 100 मार्क्स का पेपर है, और दूसरा पेपर होता है तुरंत उसके बाद स्टिल लाइफ, जो आपको पेंसिल में ड्रॉ करनी होती है, वो 200 मार्क्स का होता है। अपना मटेरियल जैसे पेंसिल्स, इरेजर, इंक, पेन जो भी है वो आपको खुद लेके जाना होता है। ड्रॉ करने के लिए ड्राइंग शीट और आंसर शीट होती है, आंसर लिखने के लिए वो AMU द्वारा प्रोवाइड की जाती है। सेंटर जो है टेस्ट सेंटर आपको department of fine art Aligarh मिलेगा, उसी में ये एग्जाम होगी। ऑनलाइन फॉर्म्स अवेलेबल है, मैं लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दूंगा जिससे आप क्लिक करके डायरेक्ट फॉर्म फिल कर सकते हो। फॉर्म फिल करने के लिए कौन कौन सी इंपॉर्टेंट डेट्स है वो हम देखेंगे। विदाउट लेट फी है लास्ट डेट अप्लाई करने की 22 फरवरी। अगर 22 फरवरी तक आप अप्लाई करते हो तो फॉर्म फिल करते हो और सबमिट करते हो तो उसके लिए आपको पे करने पड़ेंगे 500 रुपीज़। ऑनलाइन पेमेंट होती है ये। अगर लेट फी के साथ अगर आपको अप्लाई करना है तो 29 फरवरी 2020 तक आप फॉर्म फिल कर सकते हो। 29 फरवरी तक लास्ट डेट है विद लेट, तो इसके लिए आपको 300 रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे। तो कुल मिला के 800 रुपये में आप लेट फी के साथ अपना फॉर्म फिल कर सकते हो। अप्लाई करने के बाद अगर फॉर्म में कुछ भी चेंजेस करने हैं या करेक्शन करना है, वेबसाइट थ्रू आप कर सकते हो। 2/3/2020 से लेके 7/3/2020 तक जो भी करेक्शंस आपने करने हैं वो आप वेबसाइट थ्रू कर सकते हो। फिर इसके बाद मतलब 7 तारीख के बाद कोई भी करेक्शन के लिए परमिशन नहीं दी जाएगी, कोई भी करेक्शंस आप नहीं कर पाओगे। एडमिट कार्ड ऑनलाइन नहीं दिया जाएगा, आपको डिपार्टमेंट में जाके, डिपार्टमेंट ऑफ फाइन आर्ट्स जो है वहाँ AMU में, वहाँ जाके आपको बाय हैंड एक दिन पहले या 2 दिन पहले हॉल टिकट या एडमिट कार्ड जो है वो लेना पड़ेगा। बाद में जो टेस्ट होगी, डिपार्टमेंटल टेस्ट, वो होगी 13 तारीख को, 13 जून 2020 को। पहला पेपर होगा जिसमें आपको मिलेगा 1 घंटा 30 मिनट, 9 बजे से शुरू हो जाएगा पेपर, जो है 100 मार्क्स का theory paper. Theory paper clear करने के लिए मोस्टली आपको मुगल आर्ट है उसमें से ज़्यादातर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और उसके तुरंत बाद 2 घंटे का स्टिल लाइफ ड्राइंग होती है, वो आपको करनी है पेंसिल्स में, जो शुरू हो जाएगा 11:30 पर। रिजल्ट्स की डेट्स जो है, टेस्ट रिजल्ट, वो ऑनलाइन आपको मिल जाएगा, पर उसके लिए आपको AMU की साइट देखती रहनी पड़ेगी। तो AMU एक बहुत अच्छा ऑप्शन है, उतनी फीस भी नहीं है, बहुत कम फीस में आप एडमिशन कर पाओगे। Last year in 2019 I had been selected for admission to BFA in AMU. You can see that result here, and if you have any questions related to the entrance test, just comment below and I will answer all your queries. Thanks for watching and please subscribe the channel for more updates.